Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, क्या आप भी अपने फेशियल हेयर से बहुत ज़्यादा परेशान हैं और इसको रिमूव करने के लिए आप वैक्सिंग कराती हैं, थ्रेडिंग कराती हैं या फिर उसको शेव भी करती हैं, ये लेकिन परमानेंट इलाज नहीं है फेशियल हेयर को रिमूव करने का।
हैं।
और लेज़र ट्रीटमेंट कराने का कई लोगों के पास बजट भी नहीं होता और केमिकल ट्रीटमेंट हमारी स्किन पर साइड इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा छोड़ता है। तो ऐसे में फ्रेंड, जो आज मैं आप सभी के साथ होम रेमेडी शेयर करूँगी, ये नेचुरल तरीके से आपका फेशियल हेयर है उसे रिमूव करेगा, वो भी बिना किसी स्किन को साइड इफेक्ट पहुंचाए। साथ ही इसके इस्तेमाल से आपकी जो हेयर ग्रोथ है वो भी स्लो डाउन हो जाएगी। बाहर की वैक्सिंग कराने के बाद जो हेयर जल्दी जल्दी निकल के आ जाता है, इसमें भी आपको बहुत ही हेल्प मिलने वाली है।
तो इस
सो, काफ़ी अमेजिंग होम रेमेडी है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा फुल प्रोसेस को जानने के लिए। एंड वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरीके की और रेमेडीज देखने के लिए आप मेरे चैनल को फिर बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी को बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है क्लीन बाउल और जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट की जिसकी हमें जरूरत पड़ने वाली है वो है कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर में vitamin A, minerals, iron, calcium पाया जाता है, जो कि स्किन को नेचुरली तरीके से एक्सफोलिएट करता है, यानी कि स्किन पर स्क्रबिंग का भी काम करता है। साथ ही जो फेशियल हेयर होता है उसकी रूट्स को भी वीक करता है। सो फ्रेंड्स, इसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा शहद, यानी कि वन फोर्थ स्पून के करीब शहद। सो यहाँ एक चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है और एक चौथाई चम्मच इसमें हम ऐड करेंगे हनी यानी कि शहद। फ्रेंड्स, इस रेमेडी को बनाने के लिए सिर्फ हम दो चीज़ों का ही इस्तेमाल करेंगे, हमें तीसरी कोई चीज़ इसमें ऐड नहीं करनी है। सो यहाँ शहद और कॉर्नफ्लोर को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यदि आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो उसकी जगह आप अरारोट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें शहद यानी कि हनी के बारे में, तो इसमें एंटीबैक्टीरियल एंटीसेप्टिक गुण होते हैं।
सकते हैं।
ये स्किन को डीपली मॉइस्चराइज एंड हाइड्रेट रखता है। साथ ही हमारी स्किन पर ये नेचुरल क्लींजर की तरह भी काम करता है, हमारी स्किन को डीपली क्लीन भी करता है।
है।
चेहरे पर शहद के इस्तेमाल से यदि आपकी स्किन बहुत ज़्यादा लूज होगी तो आपकी स्किन को ये टाइटन अप करता है। आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा ब्रेकआउट्स हो गए हैं तो उन्हें भी ये हील करता है। साथ ही फ्रेंड्स, ये आपके चेहरे पर होने वाले एक्ने को भी कंट्रोल करता है। और इस तरीके से जब हम इस रेमेडी को मिक्स कर लेंगे, यानी कॉर्नफ्लोर और शहद को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो ये रेमेडी जो है फ्रेंड्स हमारी स्किन पे ईजिली चिपक जाएगी। इस रेमेडी को मिक्स करते टाइम हमें भी रोज़ वाटर, पानी, किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। बस एक चम्मच कॉर्नफ्लोर में हमें आधा चम्मच से कम शहद ऐड करना है और इस तरीके से हमें इस रेमेडी को बना के तैयार कर लेना है। सो फ्रेंड्स, यहाँ ये रेमेडी बन के तैयार हो गई है। स्किन पर कैसे लगाएं जिससे कि फेशियल हेयर है वो ईजिली रिमूव हो जाए, तो वो भी मैं आपको करके दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, यहाँ मैं uper lips वाला जो एरिया है उसके हेयर जो है वो आपको रिमूव करके दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप अप्लाई करेंगे जिससे आपका हेयर जो है वो रिमूव हो जाएगा। सो जहाँ का आपको हेयर रिमूव करना है उस एरिया को आप अच्छे से वॉश कर लेंगे, क्लीन कर लेंगे।
इस रेमेडी से आप अपने uper lips रिमूव कर सकते हैं, कानों के आसपास जो बाल आ जाते हैं, दाढ़ी मूछ जैसे नज़र आने लगते हैं, उनको रिमूव कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स ये रेमेडी यदि आपकी स्किन पर डेड सेल्स बहुत ज़्यादा जमा हो जाते हैं नोज़ के अराउंड, चिन पर, वहाँ पर अप्लाई करेंगे तो उसको भी ये स्मूथर करेगी, यानी कि डेड सेल्स वाइट हेड से भी आपको छुटकारा दिलाएगी, ईजिली रिमूव करेगी। तो यहाँ मैंने अपने uper lips वाला एरिया जो है बहुत अच्छे से क्लीन कर लिया है। उसके बाद फिंगर की हेल्प से इस रेमेडी को जो हमने बना के तैयार किया है, एक थिक लेयर में अपने uper lips वाले एरिया पे मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी, क्योंकि यहाँ के मुझे हेयर रिमूव करने हैं।
तो फ्रेंड्स इस रेमेडी को जब आप बनाएंगे तो खास ख्याल रखेंगे कि ये रेमेडी बिल्कुल भी लिक्विड ही नहीं बनना चाहिए, इसकी कंसिस्टेंसी थिक रहनी चाहिए और इसमें कोई और चीज़ आपको इन दो चीज़ के अलावा ऐड भी नहीं करनी है। सो फ्रेंड्स यहाँ मैंने इसको अपनी स्किन पर लगा लिया एक थिक लेयर में, और यदि आप कान के आसपास के बाल भी रिमूव करना चाहते हैं तो वहाँ भी एक थिक लेयर में इसे अप्लाई कर सकते हैं। सो मैंने इसे अपनी स्किन पर लगे रहने देना है कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए। उसके बाद आप इसे रिमूव कैसे करेंगे ये मैं आपको आगे करके दिखाऊंगी, जिससे कि आपका हेयर जो है वो ईजिली रिमूव हो जाए। सो आप देख सकते हैं यहाँ मुझे दस मिनट अराउंड हो गए इस रेमेडी को अपनी स्किन पर छोड़े। और फ्रेंड्स ये थोड़ी चिपचिपी रेमेडी है तो ये सूखेगी नहीं आपकी स्किन पर, ठीक है। तो उसके लिए आप जब इसे रिमूव कैसे करेंगे, आपको यहाँ सूखा पाउडर लेना है आटे का, ठीक है। उसके बाद आप फिंगर की हेल्प से डैप डैप करके इस पैक के ऊपर आप अच्छे से लगा लेंगे, जिससे कि ये रेमेडी थोड़ी चिपचिपी कम हो जाएगी, ऊपर से ड्राई हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड्स। इसकी चिपचिपाहट से ही ये हमारी स्किन की जो रूट्स होती हैं उससे बाल बाहर निकाल के लाती है रेमेडी। तो बहुत ही नेचुरल तरीका है स्किन पर से हेयर को रिमूव करने का, बिना स्किन को किसी तरीके का डैमेज पहुंचाए।
सो फ्रेंड्स
यहाँ मैंने इस पे इस तरीके से आटा लगा लिया है। उसके बाद हम रब करते हुए अपवर्ड डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में हेयर उग रहा है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में रब करते हुए, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इस तरीके से आप रब करते हुए इस रेमेडी को निकालेंगे, इस पैक को रिमूव करेंगे तो जो फेशियल हेयर होता है वो रिमूव होने लगता है, रूट से डीपली ये निकल के हेयर बाहर आता है। आप इसको रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपका जो सारा हेयर है वो रिमूव हो गया है और जल्दी जो हेयर ग्रोथ है आपकी वापस भी नहीं आने वाली है।
सो इस
इस तरीके से सूखा आटा आप दोबारा लगा के बची जो रेमेडी आपकी स्किन पर उसको भी रब करते हुए निकालेंगे तो आपकी स्किन एकदम क्लीन भी हो जाएगी, आपका हेयर भी रिमूव हो जाएगा। बाहर की वैक्सिंग कराने के बाद जो फटाफट से हेयर ग्रोथ आ जाती है, इस तरीके से आप घर में ही अपना हेयर रिमूव करेंगे तो आपकी जो हेयर ग्रोथ है वो जल्दी नहीं आएगी वापस बाहर। सो इस तरीके से रब करते हुए इस रेमेडी को मैंने पूरा रिमूव कर लिया है। आप देख सकते हैं स्किन एकदम से साफ हो गई है। बचा कुचा जो पार्ट है उसको भी रब करते हुए आप निकाल लेंगे।
और इस
इसके बाद आप अपनी स्किन को अच्छे से वॉश कर लेंगे, क्लीन कर लेंगे नॉर्मल पानी से। यहाँ पे किसी भी सोप का आप इस्तेमाल अपने चेहरे पर बिल्कुल नहीं करेंगे। सो यहाँ एक वेट वाइप की हेल्प से मैंने अपनी स्किन को अच्छे से क्लीन कर लिया है। क्लीन करने के बाद जब देखेंगे कि आपकी जो वाइप है उसमें छोटे छोटे हेयर निकल के बाहर आ जाएंगे। जब आप इस रेमेडी को ट्राई करेंगे फ्रेंड्स, इसके बेनिफिट्स आप तभी जान पाएंगे।
सो
स्किन को वॉश करने के बाद आप अपनी स्किन को मॉइस्चराइज करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो आप कोई भी D I Y moisturiser, aloe vera या फिर आप अपनी कोई भी फेवरेट क्रीम से अपनी स्किन की मॉइस्चराइजिंग जरूर करेंगे जब आप इस रेमेडी को रिमूव करेंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ आप कोई भी मॉइस्चराइज़र ले सकते हैं। यहाँ मैंने अपनी स्किन पर थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र ये लिया है, इसको अपनी स्किन पर लगा लूँगी जहाँ के हेयर रिमूव किए हैं, और हल्के हाथ से मसाज भी करूँगी जिससे कि जो पोर्स ओपन हुए हैं जिनमें से हेयर रिमूव हुआ है वो लॉक हो जाए।
सो, बहुत ही आसान तरीका है नेचुरल तरीके से स्किन पर से हेयर को रिमूव करने का, वो भी स्किन को बिना किसी तरीके का साइड इफेक्ट पहुंचाए, स्किन को बिना किसी तरीके का हार्म पहुंचाए। इस रेमेडी को यदि आप अपने पूरे फेस पर अप्लाई करते हैं, पूरे फेस के हेयर रिमूव करने के लिए या फिर वाइट हेड्स ब्लैक हेड्स को रिमूव करने के लिए आप इस रेमेडी को अपने पूरे चेहरे पर अप्लाई करेंगे तो उसके साथ साथ आपकी स्किन के दाग धब्बे हैं उन्हें भी ये रेमेडी लाइटन अप करता है।
स्किन के टेक्सचर को बहुत ज़्यादा स्मूथ बनाता है। हाइपर पिगमेंटेशन की यदि आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा समस्या है तो उसे भी ये लाइटन अप करता है।
सो, बहुत ही कमाल की ये होम रेमेडी है। सो आप वीडियो देखते ही इसे जरूर ट्राई करिएगा अपने अनचाहे बालों से छुटकारा पाने के लिए।
सो, काफ़ी अच्छी ये होम रेमेडी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा क्योंकि इसे बनाना एंड यूज़ करना दोनों ही बहुत ही ज़्यादा आसान है। सो आई होप फ्रेंड्स आज की ये रेमेडी आप सभी को पसंद आई होगी। सो वीडियो को यहाँ तक देखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं और इस तरीके की रेमेडीज़ देखना आप पसंद करते हैं तो आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं जब भी वीडियो पोस्ट करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके और आप इस वीडियो को देख सकें। सो फ्रेंड्स, मैं Vibha इस वीडियो को अब यहीं करने जा रही हूँ एंड जल्दी मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा, खुश रहिए। Thank you for watching, bye bye.